Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है because आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट आई हुई वैकेंसीज के बारे में, जिसमें देखिए दो लेटेस्ट नोटिफिकेशन बेसिकली हम यहाँ डिस्कस करेंगे। दो से भी मैं आपको यहाँ पे तीन नोटिफिकेशन ही बताने वाली हूँ, ठीक है। तो वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। जिसमें एक नोटिफिकेशन आ गया है Indian Army की तरफ से, सीधी भर्ती आपकी है ये, ठीक है। SBI की तरफ से एक नोटिफिकेशन आउट हुआ है और एक और नोटिफिकेशन आ चुका है इंडियन नेवी की तरफ से। ये तीनों के तीनों नोटिफिकेशन हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। आपको मैं सारी चीजें डिटेल में समझाऊंगी, कौन-कौन सी वैकेंसीज आउट हुई हैं, पोस्ट वाइज क्या क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है, हर चीज को डिटेल में कवर करने वाले हैं। आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना है because video का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। एंड अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, इसी तरीके से चाहते हैं हर एक जॉब अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए, ऑल पे क्लिक करना, ताकि जो इसके बाद चैनल पर वीडियो आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर आप इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसको आप सीधा गूगल पे भी टाइप कर सकते हैं, आपको पहली नंबर पे साइट मिल जाती है। ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, सीधा हम बात करेंगे लेटेस्ट आई हुई वैकेंसीज के बारे में। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है, ये जो वैकेंसीज आउट हुई हैं बेसिकली तीन नोटिफिकेशन ये डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें एक आ गया है आर्मी की तरफ से, एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से और एक लेटेस्ट आ चुका है नेवी की तरफ से, इंडियन नेवी की तरफ से। उसके बारे में भी हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो का हर पार्ट इंपॉर्टेंट है, वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना ताकि किसी तरह की कोई आपको कंफ्यूजन भी ना रहे, क्योंकि यहाँ पे हर एक क्वालिफिकेशन वाइज वैकेंसीज आई हुई हैं। आप देख भी पा रहे हैं tenth, twelfth, graduate and others के लिए वैकेंसी है जो यहाँ पे रिलीज हुई है। हर चीज को एक एक करके कवर करने वाले हैं, अपने वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। चैनल भी पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। हमारी जो साइट है इस तरीके से आपने गूगल पे टाइप, आपको पहले नंबर पे ये साइट मिल जाएगी, ठीक है। इसको आप यहाँ पे सीधा लेटेस्ट वैकेंसीज को चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल हम बात करें वैकेंसीज की, जहाँ पे पहले नोटिफिकेशन पे हम आ चुके हैं जो कि Indian Army का बिल्कुल नया नोटिफिकेशन आया है। ये जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है ना, ये ऑल इंडिया के लिए है, मेल एंड फीमेल दोनों एलिजिबल है, दोनों यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई मोड देखिए यहाँ पे ऑनलाइन है। यहाँ पे देखिए who can apply, all India candidate यहाँ पे इन्वाइटेड है, इवन ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी के बारे में बात करें थर्टी थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड तक आपको सैलरी यहाँ पे पे की जा रही है। इसमें हर एक क्वालिफिकेशन वाइज वैकेंसीज आउट हो चुकी है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर बात करें वैकेंसी कौन कौन सी है, काफी टाइप की वैकेंसी है, जिसमें पहली जो पोस्ट है जनरल ड्यूटी के लिए है। इस पोस्ट के लिए टेंथ पास ट्वेल्थ पास दोनों अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है आपकी क्लर्क और स्टोर कीपर की, ठीक है। इस पोस्ट के लिए ट्वेल्थ भी अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएट चाहते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही रिप्यूटेड प्रोफाइल है। नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पे ट्रेड्समैन की, इसके लिए यहाँ पे eighth pass, tenth pass, twelfth apply कर सकते हैं। नेक्स्ट जो पोजीशन है वो है आपकी टेक्निकल के लिए, जिसमें देखिए अगर एलिजिबिलिटी के बारे में यहाँ पे बात करें, इसके लिए ट्वेल्थ पास एलिजिबल है और ग्रेजुएट चाहते हैं वो भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी आपके लिए। नेक्स्ट अगर बात करें इन वैकेंसीज के लिए आपकी एप्लीकेशन फ़ी क्या रहने वाली है, रिजर्व के लिए, अनरिजर्व के लिए क्या फ़ी रहने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हर एक कैंडिडेट, चाहे आप रिजर्व कैटेगरी से या चाहे अनरिजर्व कैटेगरी से या मेल है फीमेल है, कोई फ़ी नहीं देनी है, बिल्कुल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई करना है। सैलरी मैंने आपको पहले भी बताई है थर्टी थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड तक है। इसमें आपका देखिए ये जो वैकेंसीज आउट हुई है, वैकेंसीज आपको पता है काफ़ी बढ़िया है, तो इसमें आपका रिटन एग्जाम होने वाला है पहले, ठीक है। मतलब रिटन जो है आपका, ये आपका सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। उसके बाद फिजिकल टेस्ट आपका होगा, मेडिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बेसिस पे आपकी यहाँ फाइनल सिलेक्शन है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें, यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में फिफ्टी थाउजेंड प्लस वैकेंसी है। एज लिमिट की बात करें, आपकी मिनिमम एज सेवनटीन एंड हाफ है, मतलब आपकी जो मिनिमम एज है साढ़े सत्रह, मैक्सिमम जो है वो ट्वेंटी वन। रिलैक्सेशन यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी को डेफिनेटली मिलेगा। टाइप ऑफ जॉब के बारे में बात करें तो ये आपकी डिफेंस जॉब है, ठीक है। एलिजिबिलिटी देखिए यहाँ पे eighth pass, tenth pass, twelfth, graduate यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन अक्रॉस इंडिया, जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया है। इसके अलावा लेटेस्ट वैकेंसी आपको चेक करनी होती है, ये हमारी साइट है, इसको सीधा गूगल पे लिखना, पहले नंबर पे साइट मिल जाएगी, चेक कर लेना। यहाँ पे रिक्वायर्ड लिंक आपको मिल जाते हैं। पहला जो लिंक है ये आपको अप्लाई ऑनलाइन का है, इधर क्लिक करके अपने आप को रजिस्टर करके आप अप्लाई यहाँ कर सकते हैं। सेकंड आपको जो लिंक मिलता है वो है आपका नोटिफिकेशन पीडीएफ का। क्लिक करेंगे नोटिफिकेशन पीडीएफ आपके सामने ओपन हो जाएगी, उसको रीड करके आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। इधर आप लेटेस्ट वैकेंसी जो इसके अलावा इस मंथ की आई है वो आप चेक कर सकते हैं। अब चलते हैं सेकंड नोटिफिकेशन पे। सेकंड जो नोटिफिकेशन आ गया आपका एसबीआई मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से आ गया है। इसमें आपके सीधा सिलेक्शन होने वाली है एसबीआई बैंक में, सिटिंग जॉब है प्रॉपर आपकी, ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों ही। पहले मैं आपको इसका बताऊंगी, उसके बाद इंडियन नेवी का जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में भी आपको बताने वाली हूँ। यहाँ पे देखिए मेल एंड फीमेल क्या दोनों अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। जॉब लोकेशन अक्रॉस इंडिया है। अप्लाई मोड जो है आपका वो आपका देखिए अप्लाई मोड ऑनलाइन है, कोई भी अदर मोड नहीं है अप्लाई करने का। नेक्स्ट यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कर लेना अदर डिटेल्स को जैसे चेक करने के लिए दिखा भी देती हूँ आपको। यहाँ पे देखिए वैकेंसीज की बात करें, मैनेजर की वैकेंसी या डिप्यूटी मैनेजर की है, यहाँ पे sixty three thousand eight hundred forty आपकी पर मंथ सैलरी है। नेक्स्ट जो पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर सिक्योरिटी एनालिस्ट के लिए है, इसकी आपकी फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड सैलरी है। असिस्टेंट जनरल मैनेजर के लिए भी सेम सैलरी है जो डिप्यूटी मैनेजर की है, यानी कि sixty three thousand eight hundred forty. Credit analyst के लिए बात करें seventy eight thousand two 130 आपकी यहाँ पे पर मंथ सैलरी है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर यहाँ पे हम बात करें एप्लीकेशन फ़ी, यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी वाइज आप चेक कर सकते हैं, किसी पोस्ट के लिए फ़ी है, किसी के लिए नहीं भी है। सिलेक्शन की बात करें, यहाँ पे एग्जाम नहीं है, सीधा इंटरव्यू पे बुला लिया गया है। सिलेक्शन आपके इंटरव्यू पे बेसिस पे होने वाली है, वो भी आपकी सिर्फ पर्सनल इंटरव्यू है। Age limit minimum as per norms है, मैक्सिमम सिक्सटी टू टू तक आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। और एलिजिबिलिटी की बात करें, यहाँ पे ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जो सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। इधर ही आपको इसी पेज में लास्ट में रिक्वायर्ड लिंक मिल जानी है, क्लिक करके आप इन वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं हम थर्ड नोटिफिकेशन पे। थर्ड जो नोटिफिकेशन आ गया आपका इंडियन नेवी की तरफ से है, बिल्कुल फ्रेश नोटिफिकेशन इंडियन नेवी की तरफ से, मेल फीमेल दोनों के लिए है। इसके लिए भी ऑनलाइन अप्लाई करना है, जॉब लोकेशन अक्रॉस इंडिया है। सैलरी के बारे में बात करें, यहाँ पे 56,100 पर मंथ आपकी यहाँ पे सैलरी रहने वाली है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। 56,100 आपकी यहाँ पे सैलरी है। उसके बाद डिटेल्स यहाँ पे चेक कर सकते हैं, वैकेंसीज कौन कौन सी है। यहाँ पे जनरल सर्विसेज के लिए वैकेंसीज है 50 वैकेंसीज, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के लिए एटीसी के लिए 8 पोस्ट है, ठीक है। उसके बाद एयर ऑपरेशंस ऑफिसर के लिए भी है 18 वैकेंसीज, 20 वैकेंसीज यहाँ पे पायलट के लिए है, ठीक है। एजुकेशन के लिए भी वैकेंसीज है, यहाँ पे देखिए 18 पोस्ट आउट हुई हैं। उसके बाद आपका कंस्ट्रक्टर के लिए 20 वैकेंसीज है, लॉजिस्टिक्स के लिए आपकी 30 वैकेंसीज है, 20 वैकेंसीज एनएआईसी के लिए भी आउट हुई है। यहाँ पे आपको जब नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है उसके अकॉर्डिंगली लास्ट डेट वहाँ मेंशन है, उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन की बात करें, यहाँ पे कोई एग्जाम नहीं है, सिर्फ आपके यहाँ शॉर्ट लिस्टिंग हो रही है। सीधा ही जैसे आप अप्लाई करेंगे वो आपकी एप्लीकेशन को शॉर्ट लिस्ट करेंगे। शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट की लिस्ट इनकी ऑफिशियल साइट पे आएगी, आपको जाना है सीधा इंटरव्यू के लिए। उसके बाद मेडिकल है, सीधा आपकी यहाँ सिलेक्शन होने वाली है इंडियन नेवी में, यानी कि डिफेंस में। तो बहुत अच्छा चांस है, अप्लाई जरूर इसके लिए आप लोग करना है। लास्ट में आपको लिंक मिल जाएंगे अप्लाई के लिए, आप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे हम एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखिए जिन भी कैंडिडेट ने अपनी ग्रेजुएशन रेलेवेंट डिसिप्लिन में की है वो सारे कैंडिडेट यहाँ एलिजिबल है और अप्लाई यहाँ कर सकते हैं। मैंने आपको ना डिस्क्रिप्शन में देखिए जो लिंक दिए हैं, पहला लिंक आपको दे दिया है इंडियन आर्मी का, सेकंड मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है SBI का, थर्ड आपको मिल जाएगा इंडियन नेवी का, जिसके लिए भी एलिजिबल है अप्लाई जरूर करना। इस तरीके से हमारी ऑफिशियल साइट को गूगल पे टाइप करना, पहली नंबर पे साइट मिल जाएगी। कोई भी आपकी क्वेरी है कमेंट आप जरूर करना। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.